जी सबी को नमश्कार जो कपिल सर ने ये सीरीज चलाई थी जो प्रॉब्लम्स होती है बच्चों की उसली घाएकी ़ाराया हैं यहां पर अपनी प्रॉब्लम्स है हो ने फॉघ मांस प्रॉब्लम्स के पनी अच्छा लगा, ने अच्छी बात है उनसे आप लोग को फाईदा मिल रहा है, हमारे लिए और बहु अच्छी बात मैं यह पर बस यही कहना चाहूँगा, जब मैं पढ़ाई करता था, तो मुझे अपने घरवालों को समझाने में थोड़ी सी परिशानी हुई थी, कि मम्मी मैं सुबा उटके नहीं पढ़ सकता, उके, भई होता है, there is individual difference, मैं उनकी गलती नहीं मानता, भई उनको यह लगता थ तो मेरी मम्मी क्या करती, कि सुबा उठो, सुबा उठके पढ़, सुबा उठके पढ़ेगा, तो बहुत अच्छी पढ़ाई होगी, things like that, दिक्कत होती थी भई पढ़ने में, सुबा अगर मैं उठ भी जाता था, ऐसे जमाही लिता रहता था, यूँ लटके मारता रहता थ तिक्कत होती थी, वही अगर कई बार, जैसे मम्मी अगर कहीं गई हुई है, और इन बिट्वीन मैंने रात को पढ़ाई करी, तो मिर से बहुत अच्छी पढ़ाई होती थी, तो जो मैंने ये रिसर्च करी, बच्चों के उसमें मैंने देखा, कि दो तरीके के बच्चे मिल गई है, एक वो जो देरा तक पढ़ाई कर सकते है, एक वो जो अरली मौर्निंग उठके पढ़ाई कर सकते है, तो यू रिब तो इदेंटिफाई योर्सेल्फ, कि आप कौन सी प्रकरती के हैं, कौन सी प्रविर्ती है आपके, आप उल्लू हो, जो रात को जगना पसंद करत और फिर identify करने के बाद अगर आपके साथ ये परिशानी आ रही है कि आपको भी आपके mother-father force कर रहे हैं कि सुबाउट करके ही पढ़ाई करो या रात में मत पढ़ो या कुछ ऐसी तो इसका solution simple एक निकाला जा सकता है आप लोग अपने parents के साथ बात करो कि ममी आप या पापा आपको किस से फर्क पढ़ता है you want me to score better so I can score better रात में पढ़ाई करके तो देखो ऐसा नहीं है कि वो लोग नहीं समझेंगे main चक्करी हो जाता है कि हम लोग बात नहीं करते हैं तो बात करोगे तो चीजे सॉट आउट 100% होगी थोड़ा मच्छा रहे हैं आपे तो इसलिए वो बार बार आ जा रहा है anyways तो I hope यह बाले बात आप लोग को बहुत अच्छे से clear होगी क्योंकि यह हमारे education में एक hindrance create करता है तो मैं नहीं चाहता कि किसी भी तरीके के रुकावट किसी भी चीज में आपके selection के आड़े आए just give your 100% अपना 100% दो जो भी दिक्कते आ रही हैं बातसीत करके solve करो उसका जो भी अब तक परिशानिया बताई गई है we are keep discussing and जो भी और problems के साथ कोशिश करेंगे कि उसके solution के साथ भी next video में आपके स्पास आए thank you for today यह problem face कर रहे हो या नहीं और कोई problem face कर रहे हो comment box में जरूर mention करो okay लेको comment box में mention करते हो तो होता क्या है reason यह है कि एक ही problem कई बच्चे भेजते हैं तो वहाँ पर comment box में mention रहता तो बच्चा यह समझ जाता है कि यह problem भेजी जा चुकी है तो वह फिर उसकी repetition नहीं होती है चलो okay thank you everyone जाहिन जाभारत